आज Guru Gobind Singh educational society technical campus Kandra Chas Bokaro में बड़ा हर्ष का दिन है कि आज हमारे यहाँ श्री हर्ष कुमार जो सातवीं जेपीएससी में अभी नौ चयनित हुए हैं झारखंड शिक्षा पद, सेवा श्रेणी दो के पदाधिकारी के रूप में, उनका आज हम लोग सम्मान करने जा रहे हैं। उनको हम लोग शुभकामना देने जा रहे हैं। वो यहाँ उपस्थित भी हैं और कहीं ना कहीं यह संदेश हम समाज को इस माध्यम से देना चाह रहे हैं आपके चैनल के माध्यम से कि जो भी मेधावी छात्र हैं और जो कठिन मेहनत कर रहे हैं, अंत में सफलता उनको चूमती है और विभिन्न अफवाहों पर ध्यान देने से उनका भटकाव होता है। श्री कुमार हर्ष जी अपने साक्षात्कार के पहले हमारे संस्थान में आए थे और हमारे यहाँ जैसा कि आपको ज्ञात ही है कि G G S T C I S academy भी चला रहा है और जिसका एम एस सी में के द्वारा भारत सरकार के द्वारा रजिस्ट्रेशन भी है। और कहीं ना कहीं एक आदमी भविष्य में जिस प्रकार जामिया मिलिया विश्वविद्यालय का रीजनल कोचिंग एकेडमी है, उसी तर्ज पर चूँकि हम भी एक माइनॉरिटी संस्था है चलाने का भविष्य में सोच रहे हैं, तो जो कुमार हर्ष जी का मॉक इंटरव्यू पाठ हुआ था उसमें कहीं ना कहीं हम लोगों का योगदान रहा और हमारे संस्था में वो आए और हमने उनमें विभिन्न प्रकार के उसमें सहयोग दिया और उनको इसका लाभ मिला। तो संभवतः इस वजह से वो आज फिर सिलेक्शन के बाद हमारे यहाँ आए भी हैं, तो अब विशेष रूप से वो इस विषय में ज़्यादा जानकारी देंगे।
मेरा सिलेक्शन इस बार अभी झारखंड सातवीं में नाइन्टियथ रैंक पे हुआ है। मुझे झारखंड एकेडमिक एजुकेशन सर्विस मिला है और मैं समझता हूँ कि सर का इसमें बहुत बड़ा रोल है। सर ने मतलब मैं कहीं इंटरव्यू ज्वाइन नहीं किया था, सर के पास ही आया था। सर ने जो गाइड किया वो एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस मेरे को प्रोवाइड किया और मैं बहुत कॉन्फिडेंटली इंटरव्यू बोर्ड में बैठा। बहुत क्वेश्चंस टफ होने के बावजूद भी मैं घबराया नहीं, जिसके कारण मेरे को लगता है सिलेक्शन में एक महत्वपूर्ण रोल उसने प्ले किया। और मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा कि चास बोकारो के जो भी छात्र हैं उसको मेरे से जो भी सीख मिले, मेरी मदद उनको मिले, ताकि वो भी अपने क्षेत्र में आगे जाके एक राज्य के विकास में अपना योगदान दे सके। और इंस्टीट्यूट जो सर ने बताया उसके बारे में मैं कोशिश करूँगा कि स्टूडेंट को वन टू वन जो भी मेरे से हेल्प हो वो मैं उनको प्रोवाइड कर सकूँ।
अच्छा एक चीज़ बताइए सक्सेस इतना बड़ा आपको लेने के पीछे क्या लगता है एकेडमिक बैकग्राउंड के साथ आपको पॉजिटिव एटमॉस्फेयर ज़्यादा ज़रूरी है या इन्वायरमेंट चाहिए?
हाँ, एक रोल तो होना ही चाहिए घर पे पॉजिटिव एनवायरनमेंट का, क्योंकि प्रिपरेशन बहुत एग्जॉस्टिव है, बहुत लंबा चौड़ा प्रिपरेशन है, बहुत लंबे समय तक चलता है। मैंने खुद ही 2016-17 से तैयारी शुरू की है, दो तीन बार यूपीएससी मेंस लिखा, बीपीएससी मेंस लिखा, थोड़े थोड़े नंबर से रुक जा रहा था। अगर बड़ों का वो सपोर्ट अगर नहीं रहता और वो पापा का विश्वास एक जो होता है, दोस्तों का विश्वास, कभी आपका मोरल डाउन होता है तो एक दोस्त है जो आपको पॉजिटिव में ले जाते हैं और वो आपको एक ऑलवेज सपोर्ट करता है। एक मेरा बहुत क्लोज़ फ्रेंड है गोल्डी, यहाँ लोकल का, वो मतलब हमेशा एक विश्वास जगाता था कि आप तुम्हारा होगा, पढ़ो, होगा, ज़रूर होगा। तो वो आपको वो अजीब सा पॉजिटिव आपको ले जाता है कि ज़रूर सिलेक्शन होगा।
अगर की पॉइंट की बात करें इस तरीके के सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में तो कौन से पॉइंट को आप ज़्यादा दें?
एक तो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन आज के समय में बहुत है, आप यूट्यूब पे ही देख लीजिए, इतना कंटेंट है कि आप आ, मतलब हर चीज़ का इन्फॉर्मेशन है, उसको आपको लिमिटेड करना है। और प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर जो हर एग्ज़ाम का मूल मंत्र है कि बिना उसके वो सक्सेस आपको नहीं मिल सकता। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर कहीं से भी आप पढ़ो, उस टॉपिक को देखो कैसा क्वेश्चन आया है, ये आपका सक्सेस का रेट जल्दी कर देता है। सक्सेस जो आपको हो सके दो साल में मिले, तीन साल में मिले, अगर आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन को अच्छे से ऐड कर लेते हैं अपने प्रिपरेशन में तो हो सके कि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आपका सिलेक्शन हो जाए।
हर्ष जी, आपका जो चयन हुआ है वो शिक्षा व पदाधिकारी के तौर पर हुआ है। सरकारी शिक्षा का जो हालत है या जो सिस्टम है वो किसी से छिपा हुआ नहीं है। इसी सिस्टम में आपको काम करना है, लेकिन आपके पास कोई नया आइडिया है क्या जिसको आप सरकार को फॉरवर्ड करेंगे या अपने जुरिडिक्शन में आप उसको इम्प्लीमेंट करेंगे?
हम लोगों ने अभी कोविड के काल में देखा ही कि राज्य की शिक्षा का क्या हाल है। जितना हम लोग डिजिटलाइजेशन की ओर मूव करें उतना ही अच्छा है शिक्षा का हाल राज्य में, ताकि हर एक कॉर्नर तक लोगों को शिक्षा प्रदान किया जा सके। ऐसा नहीं है आज रैंक वन जो लाई है वो मैं बहुत खुश हूँ, भले कंपटीशन हो आपस में, लेकिन वो कसमार की एक बहुत छोटे से गांव के बोकारो से उन्होंने निकाला है। तो ये शो करता है कि आप क्षेत्र में कहीं भी हो, अगर आपके पास डिजिटलाइजेशन है, शिक्षा अगर पहुंच रहा है, तो आपका आ, किसी भी लेवल का कंपटीशन में आपका होगा।
कॉलेज में कुमार हर्ष यहाँ पे उपस्थित हैं। उनका सिलेक्शन झारखंड सर्विस कमीशन में, सिर्फ सेवेंथ कमीशन में as a Jharkhand education officer class two में हुआ है। और हमारा जो ये G G S T C I S academy start होने वाला है, उनके तहत आज उन्हें हमने अब उन्हें फेलिसिटेट किया है, ताकि उनसे हम ये उम्मीद करते हैं वो हमारा इस G G S T C academy में आके हमारा थोड़ा मदद दे, हमारे बच्चों को मोटिवेशन दे और यही शुभकामनाएं उनको all the best for the bright future.
As a coordinator of GGSESTC IAS Academy, we congratulate Harsh ji for his grand success on selection of JPSC for uh, Jharkhand Education Services.